नमस्कार, मैं Pintu Singh Yadav आप सभी का स्वागत करते हैं NewsLIVE में। दोस्तों, बात करें तो जिस तरीके से सिवान के पूर्व सांसद और आरजेडी के कद्दावर नेता शहाबुद्दीन लालू यादव के काफ़ी ज़्यादा करीबी माने जाते थे और शहाबुद्दीन जो थे वो दिल्ली में सजा काट रहे थे। दिल्ली के तिहाड़ जेल में वो कई सारे मामलों में सजा काट रहे थे, उम्र कैद की सजा काट रहे थे। और आप सभी को पता है कि देश में जिस तरीके से कोरोना का कहर है वो पूरे देश में तबाही का मंजर ला दिया है और पूरे देश में जिस तरीके से बड़े लोगों से लेकर आम लोगों से लेकर कई सारे दिग्गजों को अपने मुंह में निगल रहा है, तो कोरोना ने Mukhtar अंसारी और Azam खान जैसे लोगों की भी मुश्किलें बढ़ा दिया था। लेकिन एक घटना सबसे बड़ी घटी जब Shahabuddin जो हैं कोरोना की गाल में समा गए और कोरोना ने उनको निगल लिया और Shahabuddin इस दुनिया को अलविदा कह गए। Shahabuddin जो थे वो दिल्ली के तिहाड़ जेल में जेल की सज़ा काट रहे थे और उनकी अचानक तबीयत खराब हुई। जांच किया गया तो पाया गया कि Shahabuddin जो हैं वो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। पॉजिटिव पाए गए हैं तो आनन फानन में उनको डीडीयू यानी कि दीनदयाल उपाध्याय हॉस्पिटल में भर्ती किया गया, जहां पर इलाज के दौरान जो है उनका निधन हो गया, यानी कि उनका मृत्यु हो गया। जब मृत्यु हुआ तो लोग जो है कई सारे आरोप लगाने लगे। आरजेडी के साथ साथ कई सारे ऐसे दिग्गज नेता थे जो कि Shahabuddin के मामले को काफ़ी ज़ोर से उन्होंने उठाया और इस मामले पर लोग कहने लगे कि कहीं ना कहीं डीडीयू अस्पताल में उनको भर्ती नहीं कराना चाहिए, बल्कि उनको एम्स में लेकर जाना चाहिए था और अगर वो डीडीयू के जगह पर एम्स में भर्ती होते तो उनका जो इलाज है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर तरीके से होता और शायद आज Shahabuddin जिंदा होते और लोगों के दिल में बने होते। लेकिन जिस तरीके से प्रशासनिक व्यवस्था, मेडिकल की व्यवस्था सही समय पर नहीं की गई, जिसकी वजह से Shahabuddin जो है वो इस दुनिया को अलविदा कह गए। उसके बाद से तमाम पॉलिटिकल पार्टी पर भी निशाना साधा गया। बात करें तो जिस तरीके से Azam खान जो है रामपुर के जेल में बंद हैं, तो वहीं Mukhtar अंसारी जो हैं यूपी के बांदा जेल में बंद हैं। दोनों लोग जो है कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे और कोरोना पॉजिटिव के दौरान जो है लोग कयास लगाने लगे कि कहीं उनके साथ भी Shahabuddin के जैसा मामला ना हो जाए, जिसको लेकर कहीं ना कहीं Mukhtar अंसारी की जांच हुई और जांच के दौरान ही जेल में इलाज दिया गया, जिसको लेकर असदुद्दीन ओवैसी ने भी आवाज़ उठाई कि इनको सही समय पर दवाई, सही समय पर सुरक्षा जो है वो मुहैया करानी चाहिए ताकि इन लोगों के साथ कोई भी इंसिडेंट ना हो जाए। वहीं बात करें तो गाजीपुर के सांसद जो Mukhtar अंसारी के बड़े भाई अफजाल अंसारी बहुजन समाज पार्टी के सांसद हैं, वो भी लगातार मीडिया के माध्यम से आवाज़ उठाते रहे और अपने आवाज़ को लोगों के बीच रखते रहे ताकि Mukhtar अंसारी को किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम ना हो। और Mukhtar अंसारी जो है अब निगेटिव पाए गए हैं और बांदा जेल में वो कहीं ना कहीं अब सुरक्षित हैं। वहीं बात करें तो जिस तरीके से Azam खान जो है वो जेल में बंद थे और Azam खान जेल के दौरान ही कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे और कोरोना पॉजिटिव का जो सीरियसनेस था वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ता नजर आया, जिसके बाद से आनंद फानन में मेदांता हॉस्पिटल में भर्ती किया गया और वहां पर आईसीयू में भर्ती किया गया। आईसीयू में भर्ती होने के बाद कई सारी चीजें हुई, कई सारे लोग अफवाह फैलाए कि कहीं ना कहीं Azam खान को भी Shahabuddin की तरह इलाज ना देकर मार दिया जाएगा। लेकिन जिस तरीके से समाजवादी पार्टी के प्रमुख जो नेता है वो लगातार जो है Azam खान के मेडिकल स्टाफ से, मेदांता हॉस्पिटल के जो डायरेक्टर हैं उनसे इतने ज़्यादा संपर्क में थे। अखिलेश यादव से लेकर धर्मेंद्र यादव की बात करें, रामगोपाल की बात कर लें या फिर शिवपाल सिंह यादव की बात कर लें, वहीं बात करें तो जिस तरीके से अफजाल अंसारी ने भी Azam खान का मामला उठाया, उसको लेकर जो पुलिस व्यवस्था थी, जो मेडिकल व्यवस्था थी, वो कहीं ना कहीं कड़ी निगरानी में Azam खान की सुरक्षा की। और अब जो है Azam खान काफ़ी ज़्यादा पहले से सुरक्षित महसूस कर रहे हैं और उनमें हेल्थ में काफ़ी ज़्यादा सुधार हुआ है। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि जिस तरीके से Shahabuddin को सही समय पर इलाज नहीं दिया गया और सही हॉस्पिटल में इलाज नहीं दिया गया, उसका कहीं ना कहीं असर अलग-अलग नेताओं पर पड़ता नजर आ रहा है और शायद उन नेताओं की आवाज़ जिस तरीके से बुलंद हो रही है उसके माध्यम से Azam खान जो हैं अब कोरोना से जो जंग लड़ रहे थे उसमें वो शायद सफल हो पा रहे हैं। तो वहीं Mukhtar अंसारी जो है वो भी सफल हो गया है। तो ये जानकारी था, मुझे लगा कि आप सभी के बीच ऐसी जानकारी साझा करनी चाहिए। तो ये जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स के जरिए हमें ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करें और चैनल को पसंद करते हैं तो सब्सक्राइब कर कर ज़रूर जुड़िए। धन्यवाद।